चॉकलेट आप सभी खाते होंगे, लेकिन KitKat चॉकलेट जो इन दिनों काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है, जिसका कारण इसके रैपर पर बने दो अलग अलग पिक्चर्स हैं और दोनों ही पिक्चर्स अपने आप में बहुत विवादित हैं। तो दोस्तों welcome to Skylark Civils Academy. तो जानते हैं क्या है KitKat का मामला। हाल ही में Manipur के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने Nestle को एक लेटर लिखा और कहा कि इस KitKat के रैपर पर आपने Keibul Lamjao National Park को Meghalaya में सिचुएटेड बताया है, जो कि गलत है। In real it is situated in Manipur. और रेड पांडा जो ना ही Meghalaya में पाया जाता है और ना ही Keibul Lamjao National Park में। यह रेड पांडा नेपाल, तिब्बत और चाइना के फुटहिल्स में पाया जाता है। अब हम इस रैपर को देख लेते हैं। इस रैपर पर यह है रेड पांडा और यह है Keibul Lamjao National Park, जो कि Meghalaya में बताया गया है। दोनों ही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रॉन्ग है। KitKat यह एक FMCG प्रोडक्ट है, मतलब कि फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, इसलिए यह हमारे एग्ज़ाम प्रोस्पेक्ट से इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो चलिए अब हम रेड पांडा और Keibul Lamjao National Park के बारे में एक विस्तृत अध्ययन करते हैं। रेड पांडा जो हमेशा किसी न किसी वजह से सुर्खियों में रहता है, आज इसको पढ़ने की वजह है KitKat. देखिए कितना ही खूबसूरत एनिमल है, जैसा कि हम इस इमेज में इसको देख सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा एनिमल है। चलिए अब हम आगे इसके बारे में जानते हैं। इसका सबसे पहले हम इसका हैबिटेट के बारे में जानते हैं। रेड पांडा के हैबिटेट के बारे में। रेड पांडा जो कि इंडेमिक है to temperate forest and eastern Himalaya में, और यह नेपाल, चाइना और तिब्बत के फुटहिल्स में भी पाया जाता है। जैसा कि हम इस मैप में देख सकते हैं, यहाँ पर जो ये डार्क कलर्ड एरिया है, इसी रीजन में ये पाया जाता है। ये जो डेटा है ये प्रोवाइड किया गया है IUCN के द्वारा, ठीक है। और इंडिया में यह सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। इसका साइंटिफिक नेम एलुरस फल्जेंस है। और इसके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करें तो इस पर जो इसके जो फर हैं वो ब्राउन, रेडिश ब्राउन कलर के हैं। और इसकी जो टेल है, टेल जो है वो सेडी है, और इसके जो आगे वाले जो पैर हैं वो छोटे-छोटे होते हैं। और यह डोमेस्टिक जो हमारी कैट होती है, जो घर में पाई जाती है कैट, उसी साइज का ये पाया जाता है, लगभग कि टू फीट के आसपास इसकी हाइट होती है। यह बात तो हुई इसके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक के बारे में। चलिए अब आगे देखते हैं।
आगे इसमें ये ये जो है हर्बीवेरस एनिमल है, प्राइमरीली हर्बीवेरस कहा जाता है, मतलब कि शाकाहारी है। और इसका जो नाम है पेंडा, ये नेपाली एक वर्ड है पोन्या, उससे ये ड्राइव होता है, जिसका मतलब होता है, पोन्या का मतलब होता है बम्बू और ईटिंग प्लांट एनिमल, मतलब कि ऐसा ऐसा जीव या ऐसा ऐसा एनिमल जो कि किसे खाता हो, बम्बू ट्री को। और इसकी पॉपुलेशन जो है लेस देन टेन थाउजेंड है अभी ऑल ओवर वर्ल्ड। इसके कंजर्वेशन स्टेटस के बारे में हम बात करें तो आई यू सी एन की रेड डेटा लिस्ट में इसका जो स्टेटस है वो क्या है, इंडेंजर्ड है। और साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में इसको प्रोटेक्शन दिया गया है, मतलब कि ये हाईली प्रोटेक्टेड एनिमल है। और इसके इसको जो थ्रेट्स क्या-क्या हो सकते हैं उसके बारे में जाने तो एक तो इसका हैबिटेट, हैबिटेट लॉस हो रहा है, जैसा कि हम काफ़ी ज़्यादा वो डेवलपमेंट कर रहे हैं जिसके कारण क्या है हैबिटेट, हैबिटेट लॉस हो रहा है। उसके बाद फ्रेगमेंटेशन, पॉचिंग और इन ब्रीडिंग डिप्रेशन भी इसके थ्रेट्स के कारण हैं। Keibul Lamjao National Park के बारे में पढ़ेंगे जो कि Manipur में स्थित है। यह दुनिया का एकमात्र फ्लोटिंग national park है जो कि इंडिया में है। और अक्सर हम यूपीएससी और अदर वनडे एग्जामों में देखते हैं कि इससे कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो चलिए हम आज इसके बारे में पढ़ते हैं, काइबला, Keibul Lamjao National Park के बारे में। अब हम इसकी लोकेशन देख लेते हैं। यह Manipur के Bishnupur डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और यह जो लोकटक लेक है उसका एक भाग भी है, लोकटक लेक, जिसे रामसर साइट में दर्जा भी दिया गया है। और इसे उन्नीस सौ छियासठ में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया है। 1966 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया है। 1977 में इसे national park का भी दर्जा दिया गया था। और यह जो national park है का, Keibul Lamjao National Park, यहाँ पर नेचुरल हैबिटेट किसका पाया जाता है, डांसिंग डियर का, जिसे हम संगाई मृग भी कहते हैं। और यह Manipur का नाचने वाला मृग भी है। और इसके बारे में जाने तो यह आई यू सी एन की इंडेंजर लिस्ट में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी टू के शेड्यूल वन में भी आता है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में भी इसे कंजर्वेशन का स्टेटस प्राप्त है। इस पार्क को फ्लोटिंग national park क्यों कहते हैं ये हम जानते हैं, क्योंकि जो लोकटक लेक है हमारा, हमारा जो लोकटक लेक है, ये जो लोकटक लेक है उसमें ये जो national park है, उस national park में इस तरीके के मार्सेस होते हैं जो कि पानी पर तैरते रहते हैं, जिसे फुमडीस भी कहा जाता है, फुमडी भी कहा जाता है।
और इसी के कारण इस national park को floating national park कहा जाता है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो फ्लोरा में हमें जो वेजिटेशन है यहाँ पे वो उसका जो हाइट कितना होता है 90 टू 120 सेंटीमीटर्स होते हैं। और ये जो इतने थिक होते हैं कि इजीली ये वाटर सरफेस से कवर हो जाते हैं। और इस national park में जो हमारा फॉरेस्ट पाया जाता है वो कैसा फॉरेस्ट पाया जाता है? मोस्ट सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट पाया जाता है। मोस्ट सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट पाया जाता है। और यहाँ पर रिच एमलगम ऑफ एक्वेटिक और वेटलैंड एंड टेरिस्ट्रियल इकोसिस्टम भी पाया जाता है, इसलिए ये national park बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम यहाँ के फ्लोरा और फौना की बात करें तो हमें यहाँ पर जो इसका एक्वेटिक national park का जो एक्वेटिक रीजन है उसमें हमें जाजिया लेटिफोलिया जिसे वाइल्ड किंग भी कहते हैं, और सैकाग्राम मुंजा, डायोस्कोरिया बुलीफेफिया, साइनोडोना, डेक्टोलोन, अल्फेनिया, गगलाना, इन सबको आपको याद रखना नहीं है, ये तो सिर्फ एक ऐसे ही नाम है जिन्हें हम देख ले रहे हैं, बाकी इतने हार्ड हार्ड नाम कौन याद रखेगा। और फौना में यहाँ पर हमें एनिमल्स में देखने को मिलता है hog deer, wild wild boar, large Indian civet, jungle cat और फिशेज में चन्ना स्टेरिया स्टेरियाटा और एम्फियन और रेप्टाइल्स में हमें पाइथन्स देखने को मिलते हैं। पाइथन्स जो अजगर कहा जाता है जिसे, वो अजगर भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। Keelback tortoise, viper, krait, cobra, water cobra, ये सब यहाँ पर फ्लोरा और फौना में हमें देखने को मिलते हैं। और इस national park को मेजर थ्रेट किससे? मेजर थ्रेट वर्तमान में इस national park में लोकटक जल विद्युत परियोजना के कारण यह संकट में है। और ये सब इस national park के बारे में था, Keibul Lamjao national park. Thank you for listening.